Good evening everyone. Good evening, good evening, good evening everyone. स्वागत है आप सभी का इंग्लिश क्लास में। मैं हूं भूमिका चौहान। आज की क्लास के अंदर हम करेंगे पोइट्री सेक्शन की पोम नंबर 1 a photograph, जो लिखी है शर्ले टॉल्सन ने। मजेदार होने वाली है पूरी की पूरी कविता। मैं आपको प्रॉपर, uh, डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है, इसलिए आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। सारी समझाऊंगी अच्छे से, सेंट्रल आइडिया बताऊंगी उसका, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस करेंगे और साथ ही साथ लिटरेरी डिवाइस भी करेंगे। तो क्लास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। सभी बच्चे एक बार क्लास ज्वाइन कर लेंगे और क्लास के अंदर आते ही सारी क्लास, अ, अ, क्लास के अंदर आते ही क्लास को लाइक कर देंगे। आज पता नहीं मेरे साथ क्या हो रहा है, जुबान लड़खड़ा रही है या क्या हो रहा है, कुछ तो हो रहा है, ठीक है। फटाफट से एक बार सभी बच्चे ज्वाइन कर लीजिए क्लास को और उसके बाद मैं शुरू करूंगी, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, कविता है, छोटी सी है, थोड़ा सा पार्ट है, तो वो, अ, आपको क्या करना होगा, बहुत अच्छे से समझना होगा। अगर वही पार्ट आपने मिस कर दिया तो फिर सेंट्रल आइडिया भी समझ में नहीं आएगा, फिर एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस भी समझ में नहीं आएंगे, फिर लिटरेरी डिवाइसेस भी समझ में नहीं आएंगे, तो सारा कुछ मिस हो जाएगा। इसीलिए सभी बच्चे एक बार आ जाएं क्लास के अंदर, शेयर कर दें यार क्लास को, सभी की सभी अपने ग्रुप में, टेलीग्राम में, जहां पे भी आपने ज्वाइन किया हुआ है सब जगह शेयर कर दो। प्रॉपर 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 एक्सप्लेनेशन आपको आज अपन फोटोग्राफ का, आ, देंगे। अभी फोटोज खींचना तो हम सबको बहुत ज्यादा पसंद है, आजकल तो फोटोज बहुत ज्यादा कॉमन हो गई हैं, पर पुराने जमाने के अंदर फोटोज खींचने का लोगों को बहुत शौक होता था, क्योंकि पहले कैमराज इतने ज्यादा नहीं हुआ करते थे। प्लस आ, आप देखोगे जैसे अभी हमें फिल्मों का इतना शौक नहीं रहा, पर पहले लोग पिक्चर्स के लिए पागल हुआ करते थे, बाहर लाइन लगती थी, हीरो हीरोइन के दीवाने हुआ करते थे, उनके हेयर स्टाइल्स को फॉलो किया करते थे, ऐसा होता था ना। वैसे ही जो चीजें अभी बहुत ज्यादा हो गई हैं और आसानी से मिल गई हैं, तो अभी हमें उनकी कीमत नहीं पता, राइट। पर पुराने जमाने में क्या होता था, उन चीजों की बहुत कीमत थी, पिक्चर्स की, फोटोज की बहुत ज्यादा कीमत हुआ करती थी, है ना। यस, और, अ, इसी पर आज हम ये एक कविता देखेंगे। तो ये जो कविता है ये भी एक फोटोग्राफ पर है कि, अ, एक लड़की है, वो एक पुरानी तस्वीर देख रही है, ठीक है, और वो तस्वीर देखकर उसे कैसा अनुभव हो रहा है, कैसा फील हो रहा है, उसके बारे में बात की जाएगी, ठीक है। सो क्लास 11th के अंदर मैं ही आप लोगों को पढ़ाने वाली हूं। अगर कुछ नए बच्चे हैं जो नहीं जानते हैं मुझे, तो उन्हें मैं बता दूं, क्योंकि आप 10th class में तान्या मैम से पढ़ते थे, आप 11th class और 12th class के अंदर आपकी क्लासेस मैं लिया करूंगी। सो नाम अगर आपको नहीं मालूम है तो बता देते हैं, बहुत से बच्चे सवाल पूछते रहते हैं मैम आपका नाम क्या है, क्योंकि टेंथ से इलेवेंथ में आए हैं, जानते नहीं हैं। भूमिका चौहान नाम है बेटा मेरा, ठीक है, भूमिका चौहान नाम है मेरा, और अब से आपकी क्लासेस मेरे साथ ही हुआ करेंगी। ओके, ठीक है। Good evening everyone, good evening, good evening, good evening. जल्दी से मैं चाहूंगी सभी बच्चे एक बार ज्वाइन कर लें और मैं भी यहां पर आपके लिए क्लास को शेयर कर देती हूँ। ठीक है, क्लास क्लियर दिखाई दे रही है ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? ठीक है, यहां तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई ना किसी को? ठीक है, मैंने अपनी लास्ट क्लास का पीडीएफ भी टेलीग्राम पर डाल दिया था, तो अगर किसी बच्चे को नहीं मिला होगा तो देख लेना जाकर। यस, ये वाली जो कविता है ये लिखी है इन खूबसूरत सी महिला ने जिनका नाम है शर्ले टॉल्सन। ठीक है, शर्ले टॉल्सन जो है इनका जन्म हुआ था 1924 में इंग्लैंड के अंदर। कहां पर जन्म हुआ था? 1924 में इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ था। She had a huge passion for writing, और लिखने का इन्हें जुनून था, इनको इनका पैशन था लिखना। होता है ना, हर एक इंसान का एक पैशन होता है, वैसे ही शर्ले टॉल्सन का भी ये पैशन था, उन्हें लिखने से अच्छा कुछ लगता ही नहीं था। और क्योंकि उनके पापा भी लिखा करते थे, वो भी लेखक थे, तो उनको वो इंस्पिरेशन वहां से मिला। ठीक है, and was greatly influenced by her father who was a writer too. और वो बहुत ज्यादा प्रभावित थी किससे? अपने पिताजी से, क्योंकि वो भी एक लेखक थे, तो वहीं से उनको वो चीज मिली थी। ठीक है, वेरी नाइस। चलिए यहां से हमारी कविता शुरू हो जाती है। सभी बच्चे केवल बोर्ड पर ध्यान देंगे, ठीक है। एक एक वर्ड का मतलब अगर अच्छे से समझना है आपको तो आपको पूरा ध्यान यहां पर ही लगाना होगा। अगर आप इधर उधर की बातें करेंगे तो शायद आप लोग समझ नहीं पाएंगे उसको अच्छे से। ठीक है, शुरू करें हम लोग। क्या लिखा है? The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hands, and she the big girl some 12 years or so. अब यहां पर एक कार्डबोर्ड की बात हो रही है। कार्डबोर्ड आपको पता है, अभी तो हमारे जो फोटो फ्रेम होने लगे हैं वो लकड़ी के या प्लास्टिक के होने लगे हैं, पर पहले के जमाने में ऐसे कार्डबोर्ड, गत्ता जो होता है ना, उसके फोटो फ्रेम्स बनाए जाते थे, है ना, उसके फोटो फ्रेम्स बनाए जाते थे, उसके बीच में ऐसे फोटो लगाई जाती थी। तो ये आपको दिख रहा है यहां पर दी कार्डबोर्ड। तो कार्डबोर्ड का मतलब यहां पर है वो फोटो फ्रेम।
shows me how it was. अब यहाँ पर कवि कहते हैं कि जब वो अपनी एक पुरानी तस्वीर को देख रही हैं, अपनी मतलब अपनी माँ की जो तस्वीर उनके पास है, एक कार्डबोर्ड फ्रेम के अंदर लगी हुई है, और जब वो उस तस्वीर को देखती हैं तो उस तस्वीर के अंदर when the two girl cousins, मतलब कि दो लड़कियाँ हैं, कजिन्स मतलब बहनें हैं उसकी माँ की, वेंट पैडलिंग, तो जब उनकी माँ दो कजिन्स के साथ पैडलिंग मतलब स्विमिंग वगैरह के लिए गई थी, ठीक है, तो वो वहाँ की एक तस्वीर ली हुई है। आप देख सकते हैं वो तस्वीर कुछ इस तरीके की होगी, ठीक है, तीनों ने तस्वीर खींच रखी होगी। ये माँ है, ये उनकी दो बाकी की कजिन्स हैं जिनके साथ वो गई हुई हैं, और फोटो फ्रेम में ये वाला फोटो उन्होंने लगाया हुआ है। वैसे पैडलिंग का मतलब आप वो भी कर सकते हैं, पैडल करने के लिए जाते हैं ना, बोटिंग करने के लिए जाते हैं, बट आप स्विमिंग भी बोल सकते हैं। तो वो स्विमिंग के लिए गई हुई थी मान लीजिए, ठीक है, आया समझ में? यस। अब each one holding one of my mother's hands, दोनों कजिन्स ने मम्मी का हाथ पकड़ा हुआ है। And she the big girl some 12 years or so, और यहाँ पर दोनों कजिन्स में जो सबसे बड़ी हैं वो मेरी मम्मा है, ठीक है, तो एक मेरी मम्मा है और दो छोटी कजिन्स हैं, दोनों ने मम्मी का हाथ पकड़ा हुआ है, पानी में वो लोग खड़े हैं। वो तस्वीर क्या है वो बता रही हैं, और मम्मा उनमें बड़ी हैं, 12 साल की हैं। आया यहाँ तक समझ में? बोलो, यहाँ तक आया समझ में? अब इस पैराग्राफ से हमें समझ में क्या आता है? यहाँ पर इस स्टैंजा में हमें कुछ सिंबल्स और इमेजेस देखने को मिलते हैं, ध्यान से देखना, जिससे हमें कुछ पता चलता है, कुछ सिंबल्स हैं, कुछ इमेजेस हैं। क्या है? जैसे पहला है कार्डबोर्ड, तो कार्डबोर्ड से हमें पता चलता है कि बात जो हो रही है वो पास्ट टाइम की हो रही है। कार्डबोर्ड का मतलब तो फोटो फ्रेम है, पर इस वर्ड से हमें पता चल जाता है कि बात पुराने जमाने की हो रही है, पास्ट टाइम की हो रही है, राइट? जब फोटो फ्रेम कार्डबोर्ड के हुआ करते थे, राइट? तो समय के साथ क्या हो गया है, वो कार्डबोर्ड भी पुराना हो गया है। तो ये कार्डबोर्ड यहाँ पर पास्ट टाइम को दर्शा रहा है कि पिक्चर जो है वो बहुत ज्यादा पुरानी है। यहाँ तक समझ में आया?
ठीक है, दूसरी चीज, वो दोनों ही लड़कियों ने मम्मा का हाथ पकड़ा हुआ है, तो वो जो हाथ पकड़ना है वो यहां पर क्या दिखाता है? वो यहां पर दिखाता है मदरली नेचर उनके प्रति, कि मम्मा का कितना प्यारा एक बर्ताव था, एक नेचर था अपनी दोनों छोटी कजिन्स को लेकर, कि उन दोनों ने उनका प्यार से हाथ पकड़ा हुआ है जब वो पानी में गई हुई है। ठीक है, तो यहां पर ये चीज दिखाती है मदरली नेचर। अब सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे, वापस से बता रही हूं, इसको रिपीट नहीं करूंगी फिर मैं। यहां पर जो लेखिका है शर्ले, वो अपनी मम्मा की एक पुरानी तस्वीर को देखती हैं। वो तस्वीर एक कार्डबोर्ड के फ्रेम में लगी हुई है, जिससे मालूम पड़ता है कि ये तस्वीर बहुत ज्यादा पुरानी है। उस तस्वीर के अंदर उसकी मम्मी है जो 12 साल की है, जिन्होंने दो कजिन्स के हाथों को पकड़ा हुआ है और वो लोग स्विमिंग करने के लिए गए हुए हैं, पैडलिंग के लिए गए हुए हैं। इतना ही केवल इसके अंदर बताया गया है। यहां तक कोई दिक्कत, कोई परेशानी? आगे बढ़ जाएं अभी, सभी बच्चे बताएंगे, आगे बढ़ जाएं जल्दी जल्दी। यहां तक तो कुछ ऐसा नहीं है ना जो समझ में नहीं आया हो। चलो, All three stood still to smile through the hair at the uncle with the camera. अब वहां पर क्या हो रहा होगा? हवा चल रही होगी, तो हवा से बाल उड़ रहे होंगे। मेरे तो नहीं उड़ रहे हैं, पर फिर भी बता देती हूँ, हवा से बाल उड़ रहे होंगे। तो वो बाल उनके मुंह पर आ रहे होंगे और उन बालों में से ही क्या दिख रही है? उनकी स्माइल दिख रही है। ठीक है, तो वो बीच पर एंजॉय कर रहे हैं और वो स्माइल दिखाई दे रही है और ये एक नेचुरल फोटो है। ठीक है, ये क्या है? एक नेचुरल फोटो है। एक मिनट बेटा, किसका मत, क्या हुआ? पैडलिंग का मतलब स्विमिंग के लिए गए हुए, तो इसके दोनों मतलब होते हैं, एक होता है नाव चलाना भी होता है और तैरना भी होता है, स्विमिंग भी होता है। ठीक है, तो वो वहां पर बीच पे गए हुए हैं बेसिकली पानी एंजॉय करने के लिए। बताया तो था, यहाँ पे लिखा था मैंने तब। चलो, हाँ, अभी all three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. Smile यहाँ पर क्या सिंबलाइज कर रहा है कि भाई वो लोग बहुत खुश हैं वहाँ बीच पर जाकर, राइट right? तो स्माइल थ्रू देयर हेयर ये यहाँ पर सिंबलाइज कर रहा है जॉय ऑन द बीच, कि बीच पर वो लोग कितने खुश हैं, हवा चल रही है, बाल हवा में उड़ रहे हैं और वहाँ से वो स्माइल करती हुई दिखाई दे रही हैं, ठीक है, ओके। दूसरा चीज हम यहाँ पर ये भी बोल सकते हैं कि वो लोग इतनी जोर जोर से हंस रहे हैं कि उनके बाल इधर उधर हो रखे हैं और उनमें से ही उनकी स्माइल दिखाई दे रही है। अंकल जो हैं वो कैमरा लेकर खड़े हैं जो उनकी फोटो खींच रहे हैं, ठीक है। हाँ, as sweet face, a sweet face my mother's, that was before I was born. कह रही है एक प्यारा चेहरा मेरी माँ का, एक प्यारा चेहरा, कवि की माँ है वो, तो माँ के चेहरे को देखती हैं जब वो जवान थी, तो कहती है एक प्यारा चेहरा मेरी माँ का मेरे पैदा होने से पहले। And the sea which appears to have changed less washed their terribly transient feet. अब ये पार्ट जो है ना, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है और ये आपको एग्जैक्टली उठाकर पूछ लिया जाता है, ट्रांजिएंट फीट। इसका बहुत डीप मीनिंग है, अगर ध्यान से सुनोगे तो समझ में आएगा, ठीक है, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनोगे तो समझ में आएगा, समझना। And the sea which appears to have changed less, क्या हो गया? अब वहाँ पर कहती हैं कि मेरी मम्मा जो है मेरे पैदा होने से पहले बहुत ही प्यारी दिखती थी, वो बहुत प्यारा सा चेहरा उनका दिखाई दे रहा है, और वहाँ पर जितनी भी लड़कियाँ हैं वो क्या देख रही हैं, अंकल के कैमरे की तरफ देख रही हैं जो उसने कैमरा पकड़ा हुआ है, है ना। वेरी नाइस, यहाँ तक समझ में आया? हाँ, तो बेसिकली इससे कवि का कहना क्या है, कवि का कहना इससे यह है कि भाई मेरी मम्मा अपनी जवानी में काफी ज्यादा खूबसूरत दिखा करती थी। अब अगले उसके अंदर कवि कहते हैं कि एंड द सी, और जो सी है which appears to have changed less, जो इतने सालों में नहीं बदला, जो सी है वो अभी भी बिल्कुल वैसा का वैसा है, सी के अंदर कोई बदलाव नहीं आया है, पर which appears to have changed less, जो दिखाई पड़ता है कि ज्यादा नहीं बढ़ा बदला, washed their terribly transient feet. तो अब तस्वीर के अंदर पानी आ रहा है समुद्र का, उनके पैरों को धोकर जा रहा है, उनके पैरों को धोकर जा रहा है। तो यहाँ पर सी को कहीं ना कहीं कंपेयर कर रहे हैं मदर के साथ, राइट? हाँ, कि भाई सी जो है वो तो इतना नहीं बदला, पर मेरी माँ इतने सालों में बहुत ज्यादा बदल गई है। मेरी माँ इतने सालों में बहुत ज्यादा बदल गई है। Yes, right. Terribly transient feet का मतलब क्या है? पानी जो है उनके पैरों पर आ रहा है, washed their terribly transient feet. Terribly transient feet का मतलब यहां पर क्या है? टेरिबली ट्रांजिएंट फीट का मतलब यहां पर है, ट्रांजिएंट क्या होता है? शॉर्ट लिविंग, क्षणिक। ह्यूमन बीइंग्स की जो जिंदगी का टाइम होता है वो बहुत ज्यादा कम होता है। समुद्र का जो जीवन काल है वो बहुत ज्यादा है, ऑब्वियसली मनुष्य का जो जीवन काल है वो बहुत ज्यादा कम है, है ना। और क्या होता है, मनुष्य पहले जवान होता है, उसके बाद धीरे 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 करके बूढ़ा होता है और फाइनली मर जाता है, राइट। टेरिबली यहां पर किसके लिए इस्तेमाल हुआ है बेटा? टेरिबली वर्ड यहां पर रेफर कर रहे हैं वो तेज लहरें। कौन सी लहरें? वो तेज लहरें जो उनके पैरों पर आ रही है बहकर और उसकी मां के और उसकी कजिन के पैरों को धोकर जा रही हैं, राइट। तो इस वाले एरिया तक उसकी मां की जवानी की बात की जा रही है। आई बात समझ में? तो सी को कंपेयर किया गया मां से कि सी की उम्र बहुत ज्यादा है, वो नहीं बदला पर मेरी मां बदल गई है, राइट। दूसरी चीज वो बता रहे हैं कि पानी जो है वो आ रहा है और उनके पैरों को धोकर जा रहा है। अब वहां पर वो एक सिंबल यूज करना चाहते हैं। अगर हम इसका वर्ड टू वर्ड मीनिंग निकालेंगे तो समझ में नहीं आएगा, पर इसके जरिए कवि क्या कहना चाह रहा है, वो ये कहना चाह रहा है कि भाई ह्यूमन की जिंदगी काफी थोड़ी होती है, वो जवान होता है, देन बूढ़ा होता है, देन मर जाता है, बट सी के साथ ऐसा नहीं होता है, ठीक है, नेचर के साथ ऐसा नहीं होता है, बट ह्यूमन बींग्स के साथ ऐसा होता है। सो ह्यूमन लाइफ परमानेंट नहीं होती, वो टेम्पररी होती है, ये बताने की कोशिश की जा रही है। Okay, very nice. Next one. Some 20-30 years later, she would laugh at the snapshot. See Betty and Dolly, she would say, and look how they dressed us for the beach. The sea holiday was her past, mine is her laughter, both wry with the labored ease of loss. भाई बहुत ही प्यारा पैराग्राफ है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ही समझ में आएगा।
ठीक है, बहुत ही प्यारा पैराग्राफ है। क्या कहा जा रहा है इस स्टैंजा के अंदर? सम 20-30 इयर्स लेटर। अब इस स्टैंजा के अंदर कवि जो है वो 20-30 साल बाद की बात सोच रही हैं। ठीक है, फोटो ली गई उसके 20-30 साल बाद की बात वो लोग सोच रहे हैं। ठीक है, जब उसकी मम्मा क्या हो गई, बूढ़ी हो गई, 12 साल की थी, उसके बीस तीस साल बाद का आप सोच लो तो 42 साल की कुछ हो गई, तो काफी उम्र हो गई ना, हो गई या नहीं हो गई? हाँ, तो वो तीस साल, बीस तीस साल बाद की बात यहां पर सोच रही हैं और कह रही हैं कि मैं और मेरी मम्मा इस फोटो को देख रहे थे, राइट, सेम फोटो को देख रहे थे, और फोटो को देखते दौरान she would laugh at the snapshot, कि मेरी मम्मा जो है वो उस फोटो को देखकर हंसी। ठीक है, वो अपनी मम्मा जो है वो उस फोटो को देख रही है जो आज से 30 साल पुरानी है, और उस फोटो को देखकर मुस्कुराई, और वो अपनी बेटी से पूछती है या बोलती है कि देखो बेटी और डॉली ने कैसे कपड़े पहने हैं। क्या बोलती है वो कि भाई देखो बेटी और डॉली ने कैसे कपड़े पहने हैं, ठीक है, और देखो ये बीच के लिए कैसे तैयार हुए हैं। वो ये बोलती, ये बेटी नहीं है, ये बेटी नाम है, ठीक है, वेरी नाइस। तो वो अब यहां पर क्या कर रही है, बेसिकली उसकी जो माँ है वो कह रही है कि 30 साल बाद जब माँ और मैं दोनों इस फोटो को देख रहे थे तो मम्मी हंसी और मम्मी ने मेरे को बोला कि देख बेटी और डॉली ने कैसे कपड़े पहने हैं, ये कैसे हंस रही है, ठीक है, और देखो उन्होंने हमें कैसे तैयार किया बीच के लिए, ठीक है, हम बीच के लिए कैसे तैयार हुए थे देखो। तो यहां पर ये जो मोमेंट है उसकी मां के साथ, ये उसकी एक पास्ट की मेमोरी है, ठीक है, अभी की मेमोरी नहीं है, वो अभी की बात नहीं कर रही है। स्नैपशॉट का मतलब फोटो, वो जो मेमोरी है वो उसकी मां के साथ उसकी पास्ट की मेमोरी है। अब पोइट बात करेगी प्रेजेंट टाइम की, ठीक है। The sea holiday was her past, वो जो फोटो थी वो मेरी मां का पास्ट था। माइन इज हर लाफ्टर, मेरा पास्ट क्या है, मेरी मम्मी जब इस फोटो को देखकर हंस रही थी, ये मेरा पास्ट है। Both wry with the labour of loss. अब ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है यहां पर, राइट, ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। क्यों है भाई ये यहां पर इंटरेस्टिंग चीज, कोई बताना चाहेगा?
देखो, Uh, the sea holiday was her past, mine is a laughter, both wry with the loss, with the laboured ease of loss. देखो, लेबर्ड ईज ऑफ लॉस का मतलब अब उसकी मां जिंदा नहीं है, ठीक है। पोइट के अकॉर्डिंग बोथ, वो भी और उसकी मां भी। Wry with the laboured ease of loss का मतलब क्या है? क्या कर रहे हैं दोनों यहां पर? कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि दोनों ही यहां पर हंस रहे हैं। उसकी मां उस तस्वीर के अंदर हंस रही है। एक मिनट, दोनों ही क्या कर रहे हैं? देखो, जब उसकी मां क्या करती है, वो फोटो देखती है, तब वो भी हंसती है। हंसती है या नहीं हंसती है? तो यहां पर बोल रहे हैं द सी हॉलिडे उसकी मम्मी का पास था, मेरा उनका लाफ्टर था, हम दोनों ही with the laboured ease of loss. मेरी मम्मी ने जब वो फोटो देखा और अपने पास्ट को याद किया तो वो खुश हुई, हंसी, पर कहीं ना कहीं उन्हें दुख भी था कि ये कितना अच्छा समय था, अब तो मैं बूढ़ी हो गई। वैसे ही कवि भी अब जब उस फोटो को देख रही हैं और उस समय को याद कर रही हैं जब वो अपनी मां के साथ इस फोटो को देख रही थी, और अब जब उनकी मां इस दुनिया में नहीं है तो भी वो हंस रही हैं, तो भी वो हंस रही है, एक व्यंग्यपूर्ण हंसी हंस रही है। कहने का मतलब कि दुख होता है अंदर आपके, पर आप उस दुख के साथ जीना सीख जाते हो, राइट? हाँ, आप लोग उस दुख के साथ जीना सीख जाते हो। तो मतलब आप लॉस को एक्सेप्ट कर रहे हो, ठीक है, एक बहुत बड़े दुख के बाद आप उस लॉस को एक्सेप्ट कर रहे हो और उसके साथ जी रहे हो, वो होता है लेबर्ड ईज ऑफ लॉस। क्या होता है लेबर्ड ईज ऑफ लॉस? जब आप दुख को, बहुत बड़े दुख को एक्सेप्ट कर ले रहे हो और फिर उसके साथ जी रहे हो कि भाई जीना तो है ही, जिंदगी इसी का नाम है, जिंदगी रुकती नहीं है, ठीक है ना। मम्मी भी उसकी उस फोटो को देख के जी रही थी ना, वैसे ये भी अब अपनी मम्मी को याद करके जी रही है। तो ये दुख तो बना रहता है अपने दिल के अंदर, पर जिंदगी किसी की भी रुकती नहीं है, वो चलती रहती है। आया समझ में? अभी इसके अंदर डाउट है तो मुझे बताओ, फिर आगे बढ़ते हैं, फटाफट से खत्म करेंगे।
जल्दी, फिर उसके बाद लास्ट पार्ट बच जाएगा, देन हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। आया ना समझ में? No doubt, very nice. Now she has been dead nearly as many years as that girl lived. तो वो कह रही हैं कि अब उसकी मम्मा जो है वो मर गई हैं, ठीक है। As many years as that girl lived, कहने का मतलब यहां पर है उस फोटो के अंदर उसकी मम्मा जितने साल की थी, मतलब मम्मी को मरे बारह साल हो गए, अब उतने ही साल अब उनको मरे हुए हो गए हैं। And of this circumstance there is nothing to say at all. और अब वो कहते हैं कि अब पोएट यहां पर इतने ज्यादा दुख में है उनकी मम्मी के ना होने के कि वो उसको एक्सप्रेस नहीं कर सकती। एंड ऑफ दिस सर्कमस्टेंस कह रही है इस पल को मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकती, कुछ कहने के लिए मेरे पास नहीं है। इट्स साइलेंस साइलेंसेस। क्या हुआ? ठीक, सो, अब यहां पर इट्स साइलेंस साइलेंसेस का मतलब क्या है कि अब फोटो देखने के बाद, उन सभी अच्छे पलों को याद करने के बाद, उन सभी इवेंट्स को याद करने के बाद एक अजीब सा सन्नाटा है कवि के चेहरे पर, और वो किस वजह से है? ग्रीफ की वजह से, दुख की वजह से। सो इट्स साइलेंस साइलेंसेस का मतलब है फोटो देखने के बाद यहां पर कवि के चेहरे पर एक सन्नाटा है, उनकी जिंदगी में एक सन्नाटा है, और वो सन्नाटा दुख के कारण है। ट्रांजिएंट मतलब होता है बेटा क्षण भर का, तो मनुष्य की जिंदगी को ट्रांजिएंट बोला गया है। यहां पर ट्रांजिएंट फीट बोला है, तो फीट मतलब पैर हो गए, ट्रांजिएंट मतलब जो कुछ समय जिंदा रहे। तो कहने का मतलब था वो ह्यूमन बीइंग के बारे में बोल रहे थे कि ट्रांजिएंट फीट मतलब ह्यूमन बीइंग्स जो है वो कुछ समय के लिए जिंदा रहते हैं, ठीक है ना। वो पैर उनके जो धोके जा रहा था समुद्र, उसकी उम्र तो आप काउंट भी नहीं कर सकते हो, बट मनुष्य की उम्र इतनी लंबी नहीं होती है, राइट। तो यहां पर मेरी क्लास रोजाना नहीं होती है, वेंसडे और फ्राइडे को होती है छह बजे, ठीक है। तो आप देख लीजिए वेंसडे और फ्राइडे, ये दो दिन आपकी क्लास होती है मेरे साथ पांच बजे, छह बजे यहां पर ही। कंक्लूजन क्या निकला है? कंक्लूजन ये निकला है कि जो चेंज है, बदलाव जो है वो इस दुनिया की कड़वी और बिटर मतलब कड़वी और हार्श मतलब बहुत ज्यादा क्रूर एक सच्चाई है। Time and tide wait for none, भाई समय किसी के लिए भी नहीं रुकता है। बीच का मतलब समुद्र तट देखा है तुम लोगों ने, वहां मिट्टी मिट्टी होती है, देखा है गोवा, देखा है गोवा, गोवा में बीच होते हैं, समुद्र का किनारा होता है, वहाँ मिट्टी मिट्टी होती है, लोग आराम से बैठे हुए होते हैं, उसे बीच बोलते हैं हम, ठीक है। जो चीज आपको अब समझ में नहीं आई है, सर्कमस्टांसेस मतलब अब परिस्थितियाँ ऐसी हैं, अभी सेंट्रल आइडिया ही करवाएँगे हम, ठीक है। और जो कहते हैं कि जो मृत्यु है वो ग्रेटेस्ट लेवलर है, it is the inevitable end of all. ये एक ऐसा सच है जिसे टाला नहीं जा सकता, राइट right? ये एक ऐसा सच है जिसे टाला नहीं जा सकता। यहाँ पे मेरे कमेंट्स ना बार बार रुक जाते हैं, तो इसी वजह से मैं इधर देख रही थी फोन के अंदर आपके कमेंट्स। आप पूछते ना मैम आप कहाँ चले जाते हो, कहाँ चले जाते हो, सो इट्स लाइक दैट कि मुझे यहाँ पर कमेंट्स जब बीच में दिखने बंद हो जाते हैं। यस, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत अच्छे। अब आपकी जो अगली फ्राइडे को क्लास होगी वो आपकी ग्रामर के ऊपर ही होगी, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। चलो अब बारी आती है सेंट्रल आइडिया की, जल्दी से देख लेते हैं। Shirley Toulson's poem a photograph is a tribute to her mother. तो कहीं ना कहीं ये एक ट्रिब्यूट है उनकी माँ को, ठीक है ना। The poem describes three stages in the passage of time. कवि तीन उम्र के बारे में बात करता है, समय के तीन पड़ाव के बारे में बात करते हैं basically. In the first stage the photograph shows the poet's mother standing at the beach. पहले फेज के अंदर कवि की माँ का वो बीच वाला फेज, जब वो क्या थी, बारह साल की थी, अपने हॉलिडे एंजॉय कर रही है अपनी दोनों कजिन्स के साथ, जब वो लगभग बारह साल की थी। सेकेंड स्टेज बात की जाती है जब वो बीस तीस साल बाद उस फोटो को देख रही हैं और हंस रही हैं उस फोटो को देखकर और बता रही हैं कि देखो मैंने और मेरी कजिन ने कैसे कपड़े पहने हुए हैं बीच के लिए। एंड थर्ड स्टेज बात की जाती है इसके अंदर, जिसके अंदर पोइट याद कर रही हैं अपनी मरी हुई माँ को एक दुखद दिल के साथ। तो ये कहीं ना कहीं एक नॉस्टैल्जिक फीलिंग जनरेट करता है कवि के दिल में, मतलब पुरानी यादें ताजा कर रहा है। नॉस्टैल्जिक फील करना मतलब जब हमें पुरानी यादें एकदम से ताजा हो जाए, पुरानी बातों के बारे में हम सोचने लग जाएँ, ठीक है ना। सो नॉस्टैल्जिक मतलब पुरानी यादें ताजा हो जाए, एक बार आप पुरानी बातों को सोचने लग जाए, तो ये नॉस्टैल्जिया, नॉस्टैल्जिक फील कर रही है कहीं ना कहीं पोइट यहाँ पर, पुरानी अपनी मम्मी की बातें याद कर रही हैं, फोटो देख रही हैं, और इसीलिए उन्होंने ये पोम उनको डेडिकेट की है, ठीक है। Question number one, which material was the frame of the photograph made of? Photograph का जो फ्रेम था वो किससे बना था? कार्डबोर्ड, वुड, स्टील या प्लास्टिक? किससे बना था बेटा?
समझ में आना चाहिए बस, यही सबसे इजी चीज है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, सही है। ओके, यस। ओम प्रभा वहां तो होती ही है ना बेटा, मेरे वाले पे तो हो ही रही है अभी। अभी हम कल तो वहां एक वो बाद में आपको बताएंगे इसके बारे में, ठीक है। अभी यहाँ पर बच्चे आ गए। Which material was the frame of the photograph made of? Cardboard, option number A. Next one, what was the age of the poet's mother when the photograph was taken? Age क्या थी पोएट की मदर की जब फोटोग्राफ ली गई? ये मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगी, भूमिका चौहान नाम से जो टेलीग्राम है वहां पर मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूंगी। 12 year, very nice, option number C. Next one, what is the meaning of the word wry? Wry का मतलब क्या है? Ironic, cry, sad या none of the above? बताओ। A option, ironic. Ironic व्यंग्यपूर्ण, राय का मतलब व्यंग्यपूर्ण, ठीक है। What are the three of them doing in the photograph? वो तीनों, अ, कवि, अ, तीनों जो बताई गई हैं वो क्या कर रही थी फोटोग्राफ के अंदर? Playing, standing beside house, holding hands, holding hands and went for paddling. क्या कर रही थी? What are the three of them doing in the photograph? Photograph के अंदर वो लोग क्या कर रहे थे? हाथ पकड़े हुए थे, तो सी ऑप्शन आना चाहिए, है ना। पैडलिंग करने थोड़ी गए हुए थे, गए तो इसीलिए हुए थे, पर फोटो के अंदर तो हमें केवल ये दिख रहा है ना कि उन्होंने हाथ पकड़े हुए थे। तो वैसे हम फोर्थ ऑप्शन भी कर सकते हैं, ठीक है, ये ज्यादा बेटर ऑप्शन है क्योंकि पैडलिंग का भी जिक्र हुआ है। Who took the photograph of her mother with her cousin? किसने ली थी वो फोटोग्राफ उनकी माँ की उनकी कजिन्स के साथ? कौन था जिन्होंने फोटोग्राफ ली थी? ग्रैंडफादर, अंकल, मदर्स फ्रेंड या ग्रैंडमदर? किसने फोटोग्राफ ली थी बेटा?
Obviously option number 2, उनके अंकल ने। What was the favourite memory of the poet? Poet की फेवरेट मेमोरी क्या है? Her mother's memories, her mother's laughter, her own vacation memories या हर चाइल्डहुड मेमोरीज? बताइए क्या है उनकी फेवरेट मेमोरी पोएट की? अब आपकी जो फ्राइडे को हम क्लास लेंगे वो ग्रामर के टॉपिक के ऊपर लेंगे, ठीक है? तो सभी बच्चे तैयार रहिएगा फ्राइडे की क्लास के लिए। तो उनकी माँ का जो, माँ की जो हंसी है वो कहीं ना कहीं उनकी फेवरेट मेमोरी है, right? How many phases were depicted in the poem by the poet? कितने फेजेस के बारे में बात की गई है? तीन फेजेस के बारे में बात की गई है। Very nice, option number 3। चलिए, सो आज की क्लास को हम यहीं पर खत्म करते हैं और इसका पीडीएफ मैं आपको मेरे टेलीग्राम पर दे दूंगी, भूमिका चौहान नाम से है वो, वहां आपको मिल जाएगा। And bye everyone, take care. मुलाकात होगी आप सभी से फ्राइडे को ग्रामर के सेशन के अंदर, ठीक है? All the very best.